Hello guys, welcome to my channel gadgets of Ayurveda and health tips में। तो चलिए चलते हैं टॉपिक में। bathuya का साग खाने से कब्ज से लेकर स्किन रिलेटेड परेशानियां होंगी दूर। ठंड में आप ज़्यादा से ज़्यादा bathuya का साग खाने का प्रयास करें, इससे सर्दियों में बॉडी की इम्यूनिटी मजबूत होती है, साथ ही आप कई बीमारियों से भी दूर रहेंगे। सर्दियों का मौसम चल रहा है, ऐसे में खाने पीने वाली चीज़ों की बहार है। सर्दियों में तरह तरह के साग मार्केट में बिकते हैं। पालक, सरसों, चना, सोया, मेथी, bathuya आदि का साग खाने का मज़ा ही अलग है। इनमें से bathuya ज़्यादा लोगों का प्रिय साग है, जिसका लोग रायता, सब्जी और पराठा बनाकर बेहद चाव से खाते हैं। bathuya स्वाद से भरपूर होता है। सिर्फ इतना ही नहीं, bathuya का साग कई बीमारियों को दूर करने में भी असरदार है। सर्दियों में साग खाना इसलिए फ़ायदेमंद होता है क्योंकि इसे खाने से शरीर में गर्मी बनी रहती है। हालांकि bathuya को एक सीमित मात्रा में ही खाना चाहिए क्योंकि इसमें ऑक्सालिक एसिड बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। डॉक्टर्स का मानना है कि अधिक bathuya खाने से व्यक्ति को डायरिया की बीमारी हो सकती है। तो चलिए आज आपको बताते हैं bathuya खाने से सेहत को होने वाले फ़ायदे। bathuya के साग में विटामिन की मात्रा बहुत अधिक पाई जाती है। दरअसल इसमें कई प्रकार के विटामिन्स पाए जाते हैं जो आपके शरीर के लिए बेहद लाभदायक होते हैं। bathuya में कैल्शियम, लोहा, magnesium, manganese, phosphorus, potassium, sodium और जिंक जैसे पावरफुल विटामिन पाए जाते हैं। साथ ही इसमें मिनरल्स भी अच्छी मात्रा में होता है। आप bathuya की पत्तियों को दाल में डालकर भी खा सकते हैं। सर्दियों में अक्सर लोगों को कब्ज से जुड़ी समस्या का सामना करना पड़ता है। वो ही कई बार खाना ना पचने से गैस की दिक्कत होने लगती है। ऐसे में इसे कंट्रोल करने के लिए आप bathuya का साग खाएं। bathuya कब्ज से राहत दिलाने में, भूख में कमी आने पर, खाना देर से पचने पर या खट्टी डकार आने में काफ़ी मददगार होता है। bathuya की पत्तियों को उबालकर उसका पानी भी पी सकते हैं। सर्दियों में ज़्यादातर लोगों का इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, जिसकी वजह से लोग अक्सर सर्दी खांसी जैसी बीमारियों के शिकार हो जाते हैं। ऐसे में bathuya का इस्तेमाल आपके लिए सहायक हो सकता है। bathuya के साग में सेंधा नमक मिलाकर इसका सेवन छाछ के साथ कर सकते हैं। इससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होगी और आप जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे। बथुए की पत्तियों को उबालकर इसका रस पीने से स्किन से जुड़ी कोई भी समस्या और फोड़े फुंसी से आराम मिलता है। स्किन से जुड़ी बीमारियों से छुटकारा पाने के लिए आप बथुए के पत्तियों को पीसकर इसका रस निकाल लें। फिर दो कप रस में आधा कप तिल का तेल मिलाइए और इसे धीमी आंच पर पकाइए और फिर इस पानी को पिए। इससे स्किन से जुड़ी सभी बीमारियां दूर हो जाती हैं। तो विंटर में आप बथुए की साग ज़रूर खाएं। तो गाइज़ आज की video main यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे चैनल की बाकी वीडियो को भी देख लेना ताकि आपको हेल्थ रिलेटेड और ब्यूटी रिलेटेड और जानकारी मिले। मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।